बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री Satguru महाराज की। दो सुंदर साथ की आवाज आई है, कम से कम 20 की तो आए, 200 बैठे होंगे। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे, सबकी आई। बोलो श्री Satguru महाराज। कहाँ गए? हाँ जी, प्राणधार आत्मसंबंधी सुंदर साथ जी, अभी वाणी का गायन हो रहा था, तो गायन शुरू करने से पहले मंच संचालक महोदय ने कहा कि आपको चर्चा करनी है। तो तबला बजाते बजाते मैंने सोचा कि एक प्रकरण है किरंतन ग्रंथ का, साधु हम देखा बड़ा tamasha, उस पे चर्चा किया जाए। फिर जब वाणी खोल रहा था मैं, तो मुझे लगा कि आंख बंद करके ऐसे खोलूंगा राज्य का नाम लेके, जो प्रकरण निकलेगा आज उसी पे चर्चा होगी। मैंने वैसा ही किया, आंख बंद किया आपके सामने ही, वही प्रक-, वैसे ही खोला मैंने, प्रकरण वही निकला है। तो राज्य प्रत्यक्ष प्रमाण दे रहे हैं कि मैं आप सबके साथ हूं। अब इस दुनिया के तमाशे को बहुत ज़्यादा नहीं देखना है, ये tamasha कैसा है उसको पहचानते हुए हमें इससे बचते हुए निकलना है। ये इस प्रकरण का भाव है जिसको हम आगे व्यक्त करेंगे। किरंतन ग्रंथ प्रकरण संख्या 5, महामती जी कह रहे हैं साधु हम देखा बड़ा tamasha, कि हमने बहुत बड़ा tamasha देखा है। tamasha कहते हैं नाटक को। नाटक के कई अर्थ होते हैं। एक उसको भी नाटक कहा जाता है जो मंच पर जाकर के लोग अभिनय करते हैं, एक्टिंग करते हैं, उसको भी नाटक कहते हैं। और दूसरा नाटक का तात्पर्य क्या होता है कि जो जैसा होता नहीं है लेकिन दिखता वैसा है, और जैसा दिखता है वैसा होता नहीं है, उसको भी नाटक कहा जाता है। जैसे किसी के मन में आपके लिए क्रोध हो, मन में आपके लिए ईर्ष्या द्वेष की भावना हो, लेकिन सामने बहुत मीठा बोले और आपको पता है कि इसके मन में क्या है, तो आप क्या बोलोगे? ये प्रेम करने का नाटक कर रहे हैं। लेकिन दोनों अर्थों में भाव यही निकलता है कि एक्टर भी जो एक्टिंग करता है वैसा वो थोड़ी होता है, वैसा होता नहीं है ना। इसी तरह से ये संसार जैसा दिखता है वास्तव में ऐसा है नहीं, इसीलिए इसको tamasha कहा गया है। ये नाटक है। और कहते हैं विश्व देख भया मैं विस्मय, देख देख आवत मोहे हासा। हासा मतलब हंसी आती है। दुनिया की अवस्था को देख करके, दुनिया की हालत को देख करके मुझे हंसी आती है। इस संसार को देख करके मुझे आश्चर्य होता है, मुझे अचंभा होता है। आश्चर्य क्या दिखता है? कहते हैं कि अगली चौपाई में बताया आश्चर्य क्या है। महामती जी कहती हैं मेरी मेरी करते दुनी जात है, बोझ ब्रह्मांड सिर लेवे, पाऊं पलक का नहीं भरोसा, तो भी सिर सर्जन को न देवे। सर्जन मतलब इस सृष्टि का रचना करने वाला वह परमात्मा। और सिर देने का मतलब क्या है? समर्पित होना। जैसे हमारा जो सिर है वो अहंकार का प्रतीक माना जाता है कि मैं हूं। हम किसी के आगे सिर झुकाते हैं तो ये भाव लेकर झुकाते हैं कि हमने आप अपने आप को आपके कदमों में रख दिया है। स्वयं को जैसे सुंदर साथ के भी चरण में प्रणाम करते हैं तो होना ये चाहिए, होना क्या चाहिए, हम क्या करते हैं मैं दोनों बता देता हूं। होना ये चाहिए कि जैसे महामती जी ने कहा कि जब लग रहो साथ चरणे, होए रहियो तुम रेणु समान, इत जागे का फल यही है, चेत लीजो कोई चतुर सुजान। कि सुंदर साथ के बीच में जब तक भी हम रहें तब तक सबकी चरण धूली बनकर रहें, ये भाव होना चाहिए। अब उस भाव को प्रकट करने के लिए हम किसी के सामने झुक तो जाते हैं, लेकिन वो झुकना कैसा होता है? सबके अंदर तो वो भाव नहीं होता। जैसा चौपाई में कहा गया कि सुंदर साथ की चरण धूली है हम, क्या ऐसा भाव सच में हमारे अंदर आ पाया है? हम कई बार मुख से भी कह देते हैं कि हम तो आपकी चरण धूली हैं, लेकिन अगर कोई सामने वाला कह दे कि तुम मेरी चरण धूली हो तो हमें बुरा लगता है, तो हमें हमारे अहंकार को ठोकर लगती है, ठेस पहुंचती है। तो कहने का मतलब यह है कि सिर देने का तात्पर्य है स्वयं को समर्पित कर देना, कुर्बान कर देना। चौपाई कह रही है कि पांव पलक का नहीं भरोसा तो भी सिर सर्जन को न देवे। हम परमात्मा के प्रति समर्पण तब भी नहीं करते जब हमको पता है कि इस शरीर का एक पल को, एक पल से भी छोटा हिस्सा होता है पाँव पल। पाँव पल मतलब जैसे एक किलो होता है, उसको चार भाग कर दिया जाए तो क्या कहते हैं हम, एक पाव कहते हैं ना। तो एक पाव का मतलब किलो का चौथाई हिस्सा। इसी तरह से पाव पल का मतलब है एक पल का भी चौथा हिस्सा। इतने का भी भरोसा नहीं है। भरोसा किस लिए नहीं है कि हम कब तक जीवित रहेंगे ये लिख कर के कोई नहीं दे सकता। ऐसा भी हो सकता है कि हमारी उम्र सौ साल की हो, और ये भी हो सकता है कि अभी हंसते हंसते बोलते बोलते तन छूट जाए, शाम को खाना खाए, घर वालों से बात किया, सुबह उठे ही नहीं। आपने देखा है कि नहीं ऐसा समाज में? सुना है, पढ़ा है कितनी ही बार कि फलाना व्यक्ति रात को सोया, सुबह उठा ही नहीं। कोई ऐसा था कि चलते चलते लुढ़क गया, कोई बात करते करते उसको हार्ट अटैक आ जाता है और वो मर जाता है। तो एक पल के चौथाई हिस्से के बराबर का भी भरोसा नहीं, लेकिन हम कैसे चलते हैं कि मेरी मेरी करते दुनी जात है, बोझ ब्रह्मांड सिर लेवे। कि ये मेरा है, ये भी मेरा है, वो भी मेरा है, ऐसा कहते हुए हमारी सारी उम्र निकल जाती है। इससे हम ऊपर नहीं उठ पाते हैं। अब आपसे पूछा जाए कि इस दुनिया में आपका क्या है? कुछ नहीं। हाँ, जब तक हम प्रयोग कर रहे हैं, प्रयोग करना ठीक है, उसको ऐसे ही समझना चाहिए जैसे कि ट्रेन है, रेलगाड़ी में हम बैठते हैं और अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं, लेकिन उसको लेकर के आप घर तो नहीं आ सकते ना। इस दुनिया में भी आपके पास चाहे कुछ भी हो, आप उसको ये कहें कि ये सिर्फ मेरा है, तो उससे आपको लाभ नहीं मिल सकता।
चाहे धन का भी उदाहरण क्यों ना ले, कईयों के मन में लगता होगा कि हम धन कमाने की वजह से सुखी हैं, हम इकट्ठा करने की वजह से सुखी हैं, लेकिन वास्तविकता ये नहीं है। एक बार दो साधु साथ-साथ में रहा करते थे, तो एक साधु जो कि त्यागी थे, वैरागी थे, उन्होंने कहा कि आपको ना धन इकट्ठा करके नहीं रखना चाहिए, संग्रह नहीं करना चाहिए, आपको इसका त्याग करना चाहिए। तो दूसरे वाले साधु मानते नहीं थे। फिर एक दिन क्या हुआ कि गंगा नदी में पहुंचे वो। अब नदी पार करना है, पुल नहीं है, नाव में बैठ कर के पार करना है, और नाव वाला तो कहता है कि दो रुपए लूंगा, पुराने जमाने की बात है, कहता है कि एक व्यक्ति का दो रुपया लूंगा, दो लोगों का चार रुपए हो गया। अब जो पहला वाला साधु था जिसके पास पैसा था, वो पैसा देने के लिए तैयार ही नहीं है। पैसा है उसके पास, लेकिन अब छोड़ने के लिए वो तैयार नहीं। वो मोल भाव करता रहा। मोल भाव क्या करता रहा कि हम साधु हैं, हम बैरागी हैं, हमारी सेवा कर लो, है ना, इस तरह से वो कहने लगा। तो नाव वाला कहता है कि घोड़ा घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या? अगर मैं आपको फ्री में पार करा दूं मेरा गुजारा कैसे चलेगा? बात होते होते वो माना नहीं नाव वाला, पैसा तो देना ही पड़ा। नाव में बैठे, पार तो हो गए, पैसा भी दिया। अब जो पैसा देना नहीं, देने के लिए मान नहीं रहा था, वो साधु जो दूसरा पहले वाला त्यागी साधु था उसको कहता है कि देखो हमारे पास पैसा नहीं होता अगर, तो हम नाव से पार कैसे करते? तो इसका मतलब क्या है कि पैसा होना चाहिए। तो इस पर दूसरे साधु ने कहा कि देखो पैसा तो तुम्हारे पास पहले भी था, लेकिन पार नहीं कर पा रहे थे, पैसा दिया इस वजह से पार कर पाए, तो छोड़ने में भलाई है कि रखने में भलाई है? मैं ये नहीं कहता कि धन ना कमाए, जरूरत है। कल की चर्चा भी अगर आप लोगों ने सुनी हो, आप में से कई लोग गए होंगे, तो वहां मैंने एक बात कही कि शरीर जो है वो साधन है, गाड़ी की तरह समझ लीजिए। इसमें अगर डीजल डालना है, पेट्रोल डालना है, मतलब खाना खाना है, कपड़ा पहनना है, कभी बीमार हुए तो जैसे गाड़ी में मेंटेनेंस लगता है वैसे ही मेंटेनेंस के लिए, इन सब के लिए और पढ़ने लिखने के लिए, सब के लिए तो पैसा लगता है। लेकिन आप सिर्फ पैसा को ही सब कुछ मान करके बैठे तो क्या होगा? आप मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। आपने गाड़ी खरीद ली और ये सोचने लग गए कि इसको चलाएंगे तो टायर घिस जाएंगे, तो क्या होगा? मंजिल तक नहीं पहुंच सकते ना। तो इसलिए चलाना तो जरूरी है। अब चलाना कहाँ है, लक्ष्य का पता होना चाहिए, टारगेट का पता होना चाहिए, मंजिल का पता होना चाहिए।
तो ये ब्रह्मवाणी हमें मंजिल दिखा रही है और अब हमें सब, हम सबको कहा जा रहा है कि ये मेरा है, ये मेरा है कहते हुए हम सभी चले जा रहे हैं। और जिस परमात्मा ने इस सारी सृष्टि को बनाया है, जिसने हमारा भी निर्माण किया है, उस परमात्मा के लिए तो हम एक पल का समय भी नहीं देते, उसके लिए हम समर्पित नहीं होते। ये दुनिया का सबसे बड़ा आश्चर्य है। महाभारत में युधिष्ठिर का नाम तो आपने सुना ही होगा, है ना? पांच पांडव में सबसे बड़े थे। तो युधिष्ठिर और यक्ष के बीच में बातचीत होती है। यक्ष ने कई सारे प्रश्न किए थे उसको, युधिष्ठिर को, और फिर अंतिम जो प्रश्न था, सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न, सबसे जरूरी, यक्ष ने पूछा कि युधिष्ठिर ये बताओ कि दुनिया में सबसे बड़े अचंभे की क्या बात है, सबसे बड़ा आश्चर्य क्या है? तो युधिष्ठिर ने कहा कि यक्ष, दुनिया में सबको पता है कि जिस, जो, जिसका जन्म हुआ है उसका मरना निश्चित है, पक्का है। गीता में कृष्ण जी कहते हैं ना, जातस्य ही ध्रुवो मृत्यु ध्रुवम जन्म मृतस्य च। सेवा पूजा में चौपाई हम कहते हैं, आया है सो जाएगा, राजा रंक फकीर, कोई सिंहासन चढ़ी चले, कोई बांधे जात जंजीर। चाहे कोई राजा हो, चाहे गरीब हो, चाहे साधु हो, चाहे गृहस्थी हो, सब लोग चले जाएंगे। लेकिन हम काम कैसा करते हैं कि हमें कभी इस दुनिया से जाना नहीं है, क्योंकि अगर जाना होता तो जाने की तैयारी करते। हमें कहीं यात्रा करनी होती है तो यात्रा के लिए ज़रूरी सामान भरते हैं ना, और उससे भी पहले हम क्या करते हैं, टिकट खरीदते हैं। अब <coughs> आपको कहा जाए, जैसे ट्रेन में चार अलग-अलग तरह के कोच होते हैं, डिब्बे होते हैं। एक होता है बैठने वाला जिसको कहा जाता है जनरल डिब्बा, दूसरा होता है स्लीपर, फिर होता है थर्ड एसी, फिर सेकेंड एसी, हाँ पांच तरह के हो गए, फिर आता है फर्स्ट एसी। अब आपको कहा जाए कि तुम कौन से डिब्बे में यात्रा करना चाहोगे, तो कोई जनरल बोगी कहेगा? सब यही चाहेंगे कि हमें तो फर्स्ट एसी में मिल जाए, कम से कम एसी की टिकट तो मिल जाए। लेकिन इसके लिए तो पैसा खर्च करना पड़ेगा ना टिकट के लिए। इसी तरह से यदि हमें अच्छे कोच में यात्रा करनी है, मतलब शरीर छोड़ने के बाद यदि अच्छे जगह की भी यात्रा करनी होगी, अभी तो मैं मुक्ति की बात में आया ही नहीं हूं, तो हमें कर्म कैसा करना होगा? जैसा हम फल चाहते हैं। जैसा कर्म करेंगे फल तो वैसा ही मिलेगा ना। गीता में कृष्ण जी कहते हैं अवश्यमेव भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम। शुभ और अशुभ हर प्रकार के कर्मों का फल मिलता है। अब हम क्या सोचते हैं कि ये धन हमारा है, ये जमीन हमारी है, ये सगे संबंधी रिश्तेदार, ये मित्र हमारे हैं, ये घर, ये मकान, बिल्डिंग हमारा है। लेकिन इनमें से हम किस किस को अपने साथ लेके जा सकते हैं? किसी को लेके नहीं जा सकते। शास्त्रों का कथन है कि धनानि भूमौ पशवश्च गोष्ठे भार्या गृहद्वारी जनाः श्मशाने देहश्चितायाम परलोक मार्गे कर्मानुगो गच्छति जीव एकः। इसका अर्थ क्या है कि धन इस संसार में ही रह जाता है। पशु जानवर कहाँ रह जाते हैं? अपने तबेले में। पत्नी कहाँ तक साथ देती है? घर के दरवाजे तक, क्योंकि उसको तो शमशान घाट आने का भी अधिकार नहीं देते हैं लोग। फिर जो लोग आपके साथ जाते हैं ना शरीर को लेकर के, वो कहाँ तक साथ देते हैं? जनाहा श्मशाने, शमशान घाट तक। आपका सबसे अप, ज्यादा अपना कौन मानते हैं, किसको मानते हैं आप? इस शरीर को। वो शरीर कहाँ तक साथ देता है? देह चितायाम। अर्थ क्या हुआ? शरीर चिता तक साथ देती है, लेकिन हमारे साथ क्या जाते हैं? हमारे द्वारा किए गए कर्म के फल। तो युधिष्ठिर ने कहा कि ये सब सबको पता है, आप में से पहली बार ये चीज जान रहा हो ऐसा तो कोई नहीं है। हाँ, मैंने जो श्लोक कहा वो आपने नहीं सुना होगा इससे पहले, कईयों ने सुना भी हो सकता है, लेकिन ये अर्थ तो पता ही था ना कि हमारे साथ कुछ नहीं जाने वाला है, हमारे साथ तो कर्म का फल जाने वाले हैं। लेकिन हम कर्म कौन सा वाला करते हैं? जनरल बोगी में जाने वाला। और इच्छा किसकी करते हैं कि हमें एसी में जाने को मिले। ये सबसे बड़ा आश्चर्य है। तो इसीलिए महामती जी ने कहा साधो हम देखा बड़ा tamasha, हमने बहुत बड़े तमाशे की बात देखी है। और आगे क्या कहते हैं? सिर ले काम करे माया को। पहले क्या कहा था? मेरी मेरी करते दुनी जात है, बोझ ब्रह्मांड सिर लेवे। पूरे ब्रह्मांड का बोझ हम अपने सिर पर लेते हैं। सोचिए कि हम क्या कर सकते हैं। एक प्रधानमंत्री हुई हमारे यहाँ, श्रीमती इंदिरा गांधी जी, मैं पॉलिटिकल बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ उदाहरण दे रहा हूं। वो कहती थी कि मेरे जाने के बाद देश का क्या होगा, कहती थी वो। उनके जाने के बाद देश रुका नहीं, दुनिया रुकी। यहाँ साइंस पढ़ने वाले कुछ लोग तो होंगे, विज्ञान पढ़े हुए ना। अणु परमाणु में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन में गति चल रही है अपने आप। उनकी गति को आप धक्का लगाते हैं? नहीं, ऐसा तो नहीं कि आप अणु परमाणु में घुस करके धक्का लगा रहे हैं। पृथ्वी अपने अक्ष में और कक्ष में अपने आप ही घूम रही है। आप नहीं थे तब भी दुनिया चल रही थी, आपके जाने के बाद भी क्या होगा? घर वाले ज्यादा से ज्यादा 10-12 दिन तक शोक मनाएंगे, 13वें दिन भोज करेंगे। होता है ना मृतक भोज, पार्टी मनाई जाती है। क्यों? कि 12 दिन तक हमने रूखा सूखा खाया है, बिना नमक का खाया है, तो 13 दिन आपके जाने का गम ज्यादा दिन तक नहीं रहता है। कोई कोई होते हैं, और साइकोलॉजिकली भी देखें तो चाहे किसी का भी दुख हो, सामान्य रूप में गोपियों ने जो 100 साल विरह किया वो अलग बात है, वरना सामान्य दुनिया में देखा जाता है कि पूरे 2 साल और 7 महीने के बाद में कोई व्यक्ति किसी भी तरह के दुख को भूल जाता है। ठीक है, दुनिया में कहा जाता है ना, समय को समय दीजिए सब ठीक हो जाएगा, है ना। तो कोई किसी के भी मरने का दुख हो, लोग कुछ समय के बाद भूल जाते हैं, दुनिया पहले की तरह ही काम करने लगते हैं। दुनिया में कोई ऐसा है जिसके घर में, जिसके परिवार में कभी किसी की मौत नहीं हुई हो? आप सबके घर में भी हुई है। कड़वी बात बोल रहा हूं, बुरा मत मानना, बुरा लगे अगर दिल से तो फिर व्यवहार में लाना, क्योंकि अगर मेरी बात बुरी लग रही इसका मतलब यह कि मैं सच बोल रहा हूं। वाल्मीकि रामायण का कथन है, अप्रियस्य च पथ्यस्य वक्ता श्रोता च दुर्लभ। कड़वा सच बोलने वाले और उसको सुनने वाले, सुन करके ग्रहण करने वाले दोनों कम मिलते हैं। तो हम सबके घर में किसी न किसी की मृत्यु तो हुई है, किसी के दादा की हुई होगी, किसी के पिताजी की हुई होगी, है ना, और किसी की भी हुई होगी। तो आपके अगर किसी की भी घर में मृत्यु हुई है तो परिवार कितने दिन तक रुका? खाना तो बंद नहीं कर देते। ये अलग बात है कि हमें दिखाना है दुनिया को कि हम उनका शोक मना रहे हैं, तो अलग-अलग प्रकार के कार्य करते हैं, वरना हमारा जो पेट है वो उसी तरह से काम कर रहा है, डाइजेस्टिव सिस्टम है तो वो मांगता है।
तो भोजन हम लेते हैं, हाँ पहले जैसा खाते थे उससे हल्का खाते हैं, सामान्य खाते हैं, लेकिन हमारा शरीर भी चल रहा होता है, दुनिया के सारे काम काज कर रहे थे। और आजकल तो हमने कहाँ तक देखा, पहले जब कोई व्यक्ति मरता था तो क्या करते थे, श्मशान घाट में जाते थे और फिर घर आते थे, पूरी प्रक्रिया को फॉलो करते थे। आज लोगों के पास टाइम नहीं होता, तो लोगों ने क्या किया कि जल्दी से जला सके ऐसी बिजली वाले यंत्र का आविष्कार किया ताकि समय बचे। मतलब क्या है, लगाव नहीं है, अब समय बचाना है। समय क्यों बचाना है? ऐसा नहीं है कि उस समय की वजह से आपका कोई काम रुक रहा है, लेकिन आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में कहा जाता है कि time is money and money is everything, कि समय ही पैसा है और पैसा ही सब कुछ है। इसका मतलब क्या है कि आपके जाने के बाद भी दुनिया नहीं रहेगी, दुनिया पैसे के पीछे भागी रहेगी। मैं ये बताने के लिए नहीं बैठा हूं यहां पर कि मरने के बाद किसी के लिए क्या करना चाहिए, कितना करना चाहिए। मैं सिर्फ ये बताने का प्रयास कर रहा हूं कि आप भी चाहेंगे तो दुनिया को फर्क नहीं पड़ेगा। आज तो पहले के समय में लोग तेरह दिन का काम करते थे, मरने के बाद क्रियाक्रम तेरह दिन का करते थे। आज अब जिंदगी भागदौड़ भरी हो गई तो पंडित ऊपर से आपस में बात करते हुए निर्णय देते हैं कि चलो सब लोग तेरह दिन का नहीं कर सकते, अब चलो सात दिन का किया जाए, फिर सात दिन का भी ज़्यादा हो रहा है तो तीन दिन का किया जाए, ऐसा कहा जाता है। ये निश्चित नहीं है, आपका व्यक्तिगत विचार है, व्यक्तिगत चॉइस है। कहीं वेदों में, दर्शन इत्यादि में कहीं नहीं लिखा कि मरने के बाद कितने दिन का क्रियाक्रम होना चाहिए। लेकिन मैं एक बात बता रहा हूं कि पहले तो फिर भी मरे हुए व्यक्ति के लिए तेरह दिन दिया जाता था, अब तो वो भी नहीं दिया जाता है। मतलब आपकी कीमत तब तक है जब तक आप जीवित हैं, और वो भी गांव में। शहर में तो आप देखेंगे जिंदा रहते हुए भी यदि आप बूढ़े हो जाएंगे तो आपके ही बच्चे आपको वृद्धाश्रम में छोड़ाएंगे। तो आपकी कीमत कितनी है, कब तक है, जब तक आप दुनिया को या घर वालों को भी कुछ कमा करके दे रहे हैं। <coughs> लेकिन हम उसी के पीछे क्या करते हैं, अपना पूरा जीवन लगा देते हैं। और जिस आत्मा के लिए हमें कुछ करना चाहिए, कल पूज्य स्वामी जी ने एक दृष्टांत दिया था, उन्होंने तो संक्षेप में कहा, मैं उसी दृष्टांत को थोड़ा और वर्णन करूं। उस दृष्टांत में एक और बात आई है जिसका यहां पर प्रसंग में वर्णन करता हूं कि याज्ञवल्क्य एक ऋषि हुए, उनकी पत्नियां हैं गार्गी और मैत्रेयी। उनको वो समझा रहे थे कि मैं संन्यास लेने जा रहा हूं, तो अपने जितने भी संपत्ति थी उनका बंटवारा कर दिया, कहा कि ये सब आप रख लो, मैं संन्यास लेने जा रहा हूँ। तो पत्नियां भी ज्ञानी थी, विदुषी थी, उन्होंने फिर भी पूछ लिया कि आप ये सारा धन हमें हमें देख करके संन्यास लेने जा रहे हैं यदि, तो संन्यास में ज्यादा आनंद होगा। फिर उन्होंने फिर पूछना शुरू किया, फिर बहुत सारे बातें हुई। तो उसमें याज्ञवल्क्य जी ने एक बात समझाई उनको कि देखो, मेरा तुमसे जो प्रेम है वो उसका कारण तुम नहीं हो, तुम्हारी आत्मा है। तुम्हारा मुझसे जो प्रेम है उसका कारण मैं नहीं, ये शरीर नहीं, बल्कि आत्मा है। क्योंकि शरीर चाहे कितना भी सुंदर हो, यदि आत्मा निकल जाए तो कोई उससे प्यार करेगा? क्या करेंगे? जल्दी से जल्दी घर से बाहर निकालो। क्या कहते हैं? सूतक लग जाता है, छूत लग जाता है, अपवित्र हो जाते हैं। उस डेड बॉडी को बाहर निकालते हैं, फिर उस घर को सोने वाले पानी से छिड़क करके पवित्र करते हैं, या तुलसी पानी से पवित्र करने का प्रयास करते हैं, या फिर गंगा जल छिड़कते हैं कि घर पवित्र हो जाए। क्यों? पहले वही सुंदर लग रहा था, अब वही अपवित्र लग रहा है। इसका मतलब शरीर के कारण प्रेम नहीं है। हाँ, आत्मा शरीर में विराजमान है, तो इसलिए आत्मा के कारण वास्तव में प्रेम है। इसलिए जिसकी वजह से प्रेम है उसको जानना ज्यादा आवश्यक है, इसलिए मैं संन्यास लेने जा रहा हूं, ऐसा याज्ञवल्क्य ने कहा। और उसमें कहते हैं कि आत्मा ही अरे द्रष्टव्यो श्रोतव्यो निधिध्यासितव्यो। कहते हैं कि आत्मा के विषय में ही सुनना चाहिए, देखना चाहिए और उसी का ध्यान करना चाहिए। शरीर के लिए हम जो कर रहे हैं वो करें, भोजन की आवश्यकता तो पड़ेगी, लेकिन ऐसा ना हो जैसा कि एक सेठ ने किया था। एक सेठ था किसी गांव में, बहुत ही अमीर। उसने अपने खजांची को, अपने जो लेखा जोखा का काम करते हैं ना, लिखा पढ़ी का, उसको बुलाया मुनीम को, और कहा कि मुनीम जी, मेरे पास जो धन है वो कितना है, एक बार आप गिन करके बता दीजिएगा। अब मुनीम ने पूरा गिना, गिन करके कहा कि देखो, इकाई दहाई सैकड़ा हजार में तो नहीं आ रहा है, बस आप इतना समझ लीजिए कि आपकी 21 पीढ़ी, पीढ़ी समझते हैं ना, बेटा फिर बेटे का बेटा उसका बेटा है ना, बेटा पोता पर पोता, ऐसे 21 पीढ़ी तक काम किए बिना खा सकते हैं, गुजारा चल सकता है। तो सेठ परेशान हो गया, ऐसे सिर पकड़ के बैठ गया, फिर रोने लग गया। तो मुनीम ने कहा कि कोई गलती हुई है कुछ, आप कुछ और सोच रहे थे, आप कुछ ज्यादा सोच रहे थे? तो सेठ कहता है कि नहीं, मैं सोच रहा हूं कि 21 पीढ़ी तक का तो मैंने कर दिया, मेरी 22वीं पीढ़ी का क्या होगा?
है ना। जबकि साधु कहते हैं पूत सपूत तो क्यों धन संचय। सपूत मतलब, सपूत किसको कहते हैं? अच्छा। पूत मतलब संतान। यदि आपकी संतान अच्छी हो तो कहते हैं पूत सपूत तो क्यों धन संचय, मतलब पैसा क्यों बचाए, क्योंकि अगर अच्छी संतान होगी तो वो खुद कमा करके कर लेगी। और पूत कपूत तो क्यों धन संचय, अगर संतान खराब है तो धन संचय करेंगे तो भी क्या फायदा, वो तो उड़ा करके खत्म कर देगी, फिर कंगाल हो जाएगी। इसीलिए आवश्यकता कितनी है कि जब तक आपकी संतान पढ़ाई लिखाई करके विवाह कर ले, शादी कर ले, तब तक आपका काम है उनका पालन करना। उसके बाद में उनका काम है आपका भी पालन करना और अपने संतान का भी पालन करना। इसीलिए इस चीज को ध्यान में रखते हुए हमारे जो पहले के ऋषि हुए उन्होंने चार आश्रम बनाए थे, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। ब्रह्मचर्य आश्रम में बच्चा जब 25-26 साल तक का हो जाता है, जब तक वो पढ़ रहा है, जब तक वो शादी नहीं कर रहा है तब तक, तो तब तक क्या करते हैं, जो पिता होता है वो गृहस्थ आश्रम में होता है, क्योंकि 25-25 साल का बनाया है ना, तो बच्चा जब तक पढ़ रहा है तब तक पिता गृहस्थ आश्रम में होता है, अपने बच्चे का पालन करता है। जब बच्चा शादी के लायक हो जाता है, वो जब 51वें साल में प्रवेश कर जाता है, तो अब बेटा गृहस्थ हो गया, पिता हो जाता है वानप्रस्थ। वानप्रस्थ होने के बाद अब वो कमाता नहीं है, अब वो बेटे की कमाई खाता है, और अब जो कमाने के लिए समय लगा रहा था वो समय जो बचता है तो उस समय में क्या करता है, वो गांव में अपने इलाके में धर्म का प्रचार करता है, अपने समाज की सेवा करता है और परमात्मा का ध्यान करता है। फिर जब वो पचहत्तर छियालीस साल से छिहत्तरवें साल में लग जाता है तो वो संन्यास ग्रहण कर लेता है। अब गांव का तो उसने कर लिया, अब वो गांव से बाहर, अब वो सन्यासी कभी अपने गांव में नहीं रहता है, सन्यासी दूसरे गांव में जाकर के अब उसका लक्ष्य केवल इतना होता है कि वो धर्म प्रचार करे और अपना, अपनी आत्मा का कल्याण करे। तो जो पिता होता है वो वापस वानप्रस्थ में आ जाता है, वानप्रस्थी सन्यासी बनता है, ब्रह्मचारी गृहस्थ बनता है, ये क्रम चलता रहता है। लेकिन अभी तो हमारे यहाँ क्या होता है, पढ़ाई कर रहे हैं तब तक ब्रह्मचर्य आश्रम में, उसके बाद गृहस्थ आश्रम में, और गृहस्थ आश्रम से ही हमारा तिरकिड़धा हो जाता है।
हम वहीं से चले जाते हैं। तो धर्म के लिए समय कब निकालेंगे? तो ऐसा नहीं है। हम हम में से अधिकांश लोग क्या सोचते हैं, जो जवान हैं विशेष रूप से वो सोचते हैं कि अभी तो खेलने खाने की उम्र है, अभी तो मौज मस्ती की उम्र है, धर्म कब करना है, राज्य को कब याद करना है, जब हम बूढ़े हो जाएंगे, जब हमारे लिए कोई काम नहीं बचेगा तो हम राज्य को याद करेंगे, तो हम भक्ति करेंगे। अच्छा, यहाँ पर जितने माताएं या जितने बुजुर्ग बैठे हैं उनको पूछा जाए कि आपने भी बचपन में या आपने भी जवानी में ये सोचा होगा कि बुढ़ापे में भक्ति कर लेंगे, लेकिन क्या बुढ़ापे में भक्ति करने लायक शरीर रहता है? साफ बताना। चितवनी में बैठना हो तो पंद्रह बीस मिनट के बाद में घुटने में दर्द करने लगता है, और आजकल तो फिर ये थायराइड, फिर यूरिक एसिड, फिर फलाना एसिड, ये वो करते करते अब तो ढंग से बैठा भी नहीं जाता है। मुंह में दांत नहीं रहते, रात छह माजी की जगह पे लात छह माजी लात छह माजी होता है। हम्म? तो सेवा करने की इच्छा भी हो मन में तब भी भागदौड़ नहीं कर सकते। ये तो राज्य की मेहर से आपके गांव में प्रोग्राम हुआ, वरना अगर इस जगह पे नहीं आते तो आप में से कितने लोग दूसरे गांव में चर्चा सुनने के लिए आ पाते? जवान होते तो पैदल भी आ जाते पाँच सात आठ दस किलोमीटर, लेकिन नहीं। तो भक्ति के लिए सबसे सही उम्र क्या है? भक्ति के लिए सबसे सही <coughs> समय कौन सा है? अभी। अभी का मतलब जब समझ में आए कि भक्ति करनी है वो समय सबसे अच्छा है। तो बच्चे अगर समझ रहे हैं तो बचपन से भक्ति करें। जवानी में पता चला तो जवानी से शुरू करें, बुढ़ापे में पता चले तो बुढ़ापे से ही भक्ति शुरू करें, लेकिन करें जरूर। अब आप में से बहुत सारी माताएं बहनें ऐसी हैं, माताएं विशेष रूप से जो पुराने जमाने की हैं या बुजुर्ग भी होंगे, क्योंकि यहाँ सभी लगभग सुंदर साथ ही हैं। आपके मन में कई बार ऐसा भी लगता होगा कि भक्ति तक तो बात पहुंच गई, पता भी है कि करना है, लेकिन हमारे पास ना ज्ञान नहीं है। ज्ञान होता तो बात बनती। महाराज तो ज्ञानी हैं, चर्चा सुना देते हैं तो अच्छे भक्त होंगे या अच्छा ध्यान कर पाते होंगे, राज्य उनके दिल में होंगे, लेकिन हम राज्य को कैसे दिल में बसाएं, हमारे पास तो ज्ञान भी नहीं है। ऐसा भी कई लोगों के मन में सवाल आता है। आया तो होगा कभी कि हमने तो वाणी भी नहीं पढ़ी, हम तो पढ़ भी नहीं सकते, हम तो चर्चा भी नहीं कर सकते, हमें तो कोई चर्चा सुना दे तो सुन लेते हैं, वाणी पढ़ करके सुना दे तो सुन लेते हैं, फिर हमारा कल्याण कैसे होगा, हमें राज्य कैसे मिलेंगे? ऐसा सवाल आप में से क-, किसी के मन में आया है? आया है तो एक बार हाथ खड़ा करना, किस किस के मन में आया है एक बार के लिए। आपको तो पढ़ना आता होगा, तो देखिए, आपको मैं सवाल पूछूं, 108 पक्ष सुना है? 108 पक्ष के बारे में सुना है? उसमें 25 पक्ष तो परम धाम के हैं, ठीक है, और 83वां पक्ष किसका है? कबीर जी का है ना। कबीर जी को कहाँ तक का ज्ञान था? अक्षर ब्रह्म तक का तो पूरा ही था, परम धाम का संकेत किया। कबीर जी कितनी क्लास तक पढ़े थे? कहते हैं मसी कागद छुयो नहीं, कलम गयो नहीं हाथ। मैंने कभी कलम पकड़ा ही नहीं, पेन नहीं पकड़ी। अच्छा, आज कबीर जी के द्वारा कही हुई बातों पर पीएचडी करते हैं लोग, उनके पास कोई डिग्री नहीं, लेकिन कबीर जी की साखी पर, उनके दोहे पर लोग डॉक्टर बन जाते हैं पढ़ाई करके साहित्य के क्षेत्र में। मीराबाई कहाँ तक पढ़ी थी? स्कूल गई कभी? नहीं। लेकिन आज उनके साहित्य को हम एमए की कक्षा में भी पढ़ाते हैं, पीएचडी की उसमें भी उनके साहित्य पर भी पीएचडी किया जाता है। ये बाकी बातें छोड़ दीजिए। ब्रह्म सृष्टियां जब ब्रज में आई थी, जब उन्होंने अक्षरातीत श्री राजी जिस कृष्ण जी के तन में विराजमान थे, तो कृष्ण जी को रिझाया था, तो कौन सी डिग्री दिखा के रिझाया था कि कृष्ण जी हम पीएचडी होल्डर हैं, देखिए my self फलाना पीएचडी होल्डर। हाँ, ऐसा हमने रेज्यूमे दिया था कृष्ण जी को रिझाने के लिए? नहीं। कैसे रिझाया? कैसे रिझाया? <coughs> अच्छा, प्रेम के लिए, प्रेम को सीखने के लिए कौन से स्कूल में जाना पड़ेगा? कोई है ऐसी यूनिवर्सिटी? प्रेम सिखाए ना सीखे, है ना, जो घट प्रगट होए, कहते हैं ना, प्रेम ना बारी उपजे, प्रेम ना हाट बिकाए, कहते हैं। तो प्रेम कहाँ मिलेगा? कहाँ? बस हमें उतना ही ज्ञान चाहिए जितने में राज्य की पहचान हो जाए कि वो हमारी आत्मा का कौन है? प्रियतम। बोलते हैं, क्या बोलते हैं राज्य को? क्या बोलते हैं? आत्मा का प्रियतम। प्रियतम मतलब क्या होता है? हाँ जी, प्रिय मतलब, प्रिय मतलब प्यारा वाला, है ना। और प्रियतम मतलब जी सबसे प्यारा। जो लोग पढ़े लिखे हैं उनकी भाषा में अगर कहें तो प्रियतम जो है ना वो सुपरलेटिव डिग्री है। जैसे गुड, बेटर और बेस्ट होता है, उसी तरह से प्रिय, प्रियतर और प्रियतम ये शब्द होता है, ठीक है। तो प्रियतम का मतलब होता है सबसे ज्यादा जिससे हमारा प्रेम हो, ये हमारा प्रेम मुख में है कि दिल में है? राज जी हमारे प्रियतम है, ये बात दिल में है कि मुख में है? दिल में है। जिस दिन हमारे दिल में सच में ये बात हो जाएगी उस दिन फिर ज्ञान की जरूरत नहीं पड़ेगी। और फिर ये जो हम स-, हमें समझा रहे हैं ना, अब चौपाई में आते हैं वापस। चौपाई कहती है सिरले काम करे माया को, निसंक पछाड़े आप अंग। कि हम माया का काम करते हुए अपने अंग को पछाड़ते हैं। कैसे पछाड़ते हैं? पछाड़ने का मतलब कि शरीर में दर्द भी हो रहा है तब भी हम ध्यान नहीं देते। जैसे एक उदाहरण के लिए कि आप किसी अच्छी कंपनी में काम करते हैं और वहां आपको टारगेट पूरा करना होता है अपने काम का। बॉस ने टारगेट दे रखा है और टाइमलाइन दे रखा है कि इतने टाइम में इतना काम पूरा करना है। आप क्या करेंगे? आप नाइट ड्यूटी भी कर लेंगे, नाइट शिफ्ट भी कर लेंगे, वही कुर्सी है, पैर लटका करके बैठना है, वही कंप्यूटर सामने है और उसी कंप्यूटर में आप रेगुलर अगर 8 घंटे का काम करते होंगे और आज मान लीजिए कि कल लास्ट डेट है, रात 12 बजे तक काम पूरा करना होगा, आप करेंगे कि नहीं करेंगे? क्यों करेंगे? क्यों? वहां पर बॉस का डर भी है और जॉब से निकाले जाने का भी डर है और सैलरी का, इंक्रीमेंट का, सबका है, सोचना पड़ता है। तब आप रात को 12 बजे तक बैठ लेते हैं। लेकिन जब बात आई कि राज्य को याद करना है प्रेम से, क्या वहां पर हम पछाड़े आप अंग कैसे कर सकते हैं? हम अपने शरीर को लगा सकते हैं? नहीं। अच्छा, अगर हम ये कहें कि रात को चितवनी की जाए सोने से पहले, तो हम क्या कहते हैं? नींद आती है, ऊंग आवे छे। आपके घर में मेहमान आने वाले हैं, रात को 10 बजे आने वाले हैं, तो आप तैयार हैं। ट्रेन लेट हो गई उनकी 2 घंटे, क्या करेंगे आप? सो जाएंगे? सो जाएंगे? तब नींद नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? मेहमान आने वाले हैं। अच्छा, पहले तो हमने कहा कि हमारे सबसे प्यारे कौन हैं? राज्य के लिए हमें नींद आ रही है, मेहमानों के लिए नहीं आ रही है। इसका मतलब क्या है? हमारे लिए राज्य से ज्यादा प्रेम किससे है? तो राज्य हमारे प्रियतम कैसे हो गए? फिर मुख से कह रहे थे कि दिल से कह रहे थे? आपने कहा कि हमने दिल से कहा, तो मैंने परीक्षा ली आपकी, परीक्षा में आप अभी पास नहीं हो रहे। जिस दिन हम ज्यादा भी नहीं कह रहा, मेहमानों को जितनी इज्जत देते हैं, मेहमानों को जितना भाव देते हैं, उतना भाव भी राज्य को दे देना, उससे ज्यादा भी नहीं कह रहा मैं, उतना भाव भी दे दे तो राज्य हमारे दिल में पहले से ही है। क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, हमारी कमी क्या हो रही है, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा, मैं सिर्फ सच्चाई बता रहा हूं। सच्चाई ना अच्छाई और बुराई दोनों से ऊपर होती है, ठीक है। हम जब क्या करते हैं, मेहमान घर में आते हैं तो मेहमानों के लिए साफ सफाई करते हैं घर की, करते हैं कि नहीं?
कौन है ऐसा कि मेहमान आए तब भी हम सामान्य चलो चल जाएगा, ऐसा कोई नहीं कहता। हाँ, जो रोज रोज आने वाला है उसके लिए तो चलो चल जाता है, लेकिन जो मेहमान साल भर में या फिर महीने दो महीने में आने वाला उसके लिए तो हम चकाचक साफ करते हैं, ठीक है, कमरा, पूरा घर, सब कुछ साफ करते हैं। और जो हमारा सबसे ज्यादा प्रियतम है उसके लिए घर की सफाई की, उसका घर क्या है? राज्य का घर क्या है? हाँ जी, अर्श तुम्हारा, अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आए करो आराम। अब राज्य को जहां पर आराम कराना है वहां पर हमारे हृदय में काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, आलस्य, प्रमाद, ये सभी कूड़ा करकट मकड़ी के जाले भरे हुए हैं। यदि, यदि, हाँ मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि है, यदि है तो आप ये ऐसा कैसे कह सकते हैं कि राज्य हमारे सबसे प्रियतम है? सोचे, एक प्रिय के लिए हम साफ सफाई कर रहे हैं, प्रियतम के लिए भी तो साफ सफाई करनी पड़ेगी ना, कुछ तो करना पड़ेगा। तो राज्य के लिए हम अपना हृदय लगाएं। चौपाई कह रहे कि सिरले काम करे माया को, निसंक पछाड़े आप अंग। आप अपने अंग को पटक पटक करके काम करते हैं। मेहमान आने वाले होंगे तो अब अलग अलग आइटम बनाने हैं खाने में, है ना, तो मेहनत लगती है कि नहीं? मेहनत लगती है, उसमें मेहनत कर रहे हैं, लेकिन वाणी पढ़ने में, चर्चा सुनने में, चितवनी करने में, सेवा में, उसमें मेहनत करने पर क्या हो रहा है? उसमें ये दर्द हो रहा है, उसमें ये ये समस्या आ रही है, उसमें समय नहीं मिल रहा है, है ना। अच्छा, आप में से कौन कौन है जिनको समय नहीं मिल पा रहा है? टाइम मैनेजमेंट भी मैं सिखा सकता हूं आपको, क्योंकि अध्यात्म सिर्फ चर्चा करने से ऐसा नहीं होता है। अध्यात्म में जितना टाइम मैनेजमेंट है वो दुनिया वाले नहीं सिखा सकते आपको। कैसे? कि आपके घर में मेहमान आए और मेहमान ने कहा कि चलो आज ना हम पिक्चर देखने कहीं जाते हैं, हमारे यहाँ पर अच्छा सा थिएटर है या अच्छी पार्क है कोई, या फिर पहाड़ी में घूमने चलते हैं। अब आपके पास दिन में कितने घंटे होते हैं? 24 घंटे। मेहमान आए घूमने के लिए, मान लो 3 घंटे के लिए जाना है, घर वही है, काम भी पहले के जैसे ही है, लेकिन फिर भी मेहमान के लिए हम 3 घंटे का समय निकालते हैं। तब कैसे निकाल लेते हैं? कैसे?
जल्दी उठते हैं, थोड़ा जल्दी जल्दी हाथ पैर चलाते हैं, परिवार के सब लोग, क्योंकि अब पता है ना कि सब घूमने तो सब लोग जाएंगे ना, तो सब लोग साथ देते हैं, फटाफट से काम हो जाता है, उसके बाद में मैनेज करके चले जाते हैं। यहाँ तो आपके परिवार में भी सब सुंदर साथ है ना, तो हम माहौल ऐसा बनाए। विशेष रूप से मैं यहाँ पर जो माता पिता है ना, उनके लिए आग्रह करना चाहूँगा कि घर के माहौल को ऐसा बनाए कि आपके जो बच्चे हैं, चाहे वो छोटे बच्चे हों चाहे जवान हों, सब लोग आपके काम में साथ दें और घर में सब लोग मिल करके ध्यान करें, मिल करके चितवन करें। जैसे कोई नई पिक्चर आई हो तो घर में बैठते हैं ना, पॉपकॉर्न वगैरह ला करके, चिप्स के पैकेट वगैरह खोल करके बैठते हैं ना मूवी देखने के लिए। इसी तरह से राज्य को देखने के लिए भी आंख बंद करके पूरा परिवार बैठे। जब सबके हृदय में राज्य के लिए एक जैसा प्रेम आने लगेगा, परम धाम की वहदत आने लगेगी, तो सब मिल करके जब काम करेंगे, टाइम मैनेज करना कितना मुश्किल होगा, ठीक है। तो इस चौपाई को जब हम ध्यान रखें कि निसंग पछाड़े आप अंग, माया के लिए जितना अंग पछाड़ते हैं वैसा हम राज्य के लिए पछाड़ें। और आगे कहते हैं, ना करे भजन दोष देवे साईं को। इसका भाव बहुत ही गहरा है। वाणी क्या कह रही है कि हम खुद भक्ति नहीं करते, खुद चितवनी नहीं करते, लेकिन दोष किसको देते हैं? राज्य को, कि अभी राज्य का हुक्म नहीं हुआ है, राज्य की मर्जी होगी तो हो जाएगा, राज्य की इच्छा होगी तो हो जाएगा। चौपाई कह रही है कि ना करे भजन दोष देवे साईं को, कहे दया बिना न होवे साध संग। लेकिन दया कृपा कैसे होगी? वाणी कहती है करनी माफक कृपा, जैसी हमारी करनी होगी वैसी हम पर कृपा होगी, और उस कृपा के द्वारा हमारी पात्रता योग्यता बनती जाएगी। और जो कृपा की वर्षा निरंतर हो रही है, मेहर की वर्षा जो लगातार हो रही है, वो मेहर हमारे पात्र में थमने लग जाएगा, अड़ने लग जाएगा। इसलिए इस प्रकरण को ध्यान में रखते हुए, इस प्रकरण के भाव को ध्यान में रखते हुए, हम जैसा कि मैंने ब्रज वधुओं का दृष्टांत दिया कि भले ही वो पढ़े लिखे नहीं थे, भले ही उनके पास कोई डिग्री नहीं थी, लेकिन प्रेम के कारण, हृदय में प्रेम बसाने के कारण उन्होंने श्री कृष्ण जी को उस समय रिझाया। वैसे ही हमारे हृदय में भी यदि प्रेम हो तो बहुत अधिक ज्ञान होने की आवश्यकता नहीं होती है। ज्ञान हो वो अत्यंत उत्तम है, लेकिन अब आप फिर से, क्योंकि बहुत सारे बुजुर्ग हैं इसलिए मैं ये बात कह रहा हूं कि अब आप फिर से कहाँ बारह खरी सीखने जाएंगे, बारह अक्षर कहाँ सीखने जाएंगे।
ठीक है, क ख ग घ पढ़ने जाएंगे, उतना समय नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है सीख लें तो उत्तम है, क्योंकि ज्ञान सीखने के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि इस उम्र में नहीं सीखा जा सकता, ऐसा तो नहीं है। तो सीख ले तो उत्तम है, वरना नहीं सीख पाते हैं तो जितना चर्चा सुन करके, दूसरे के द्वारा टीका पढ़ा करके या पढ़े हुए सुन करके जितना ज्ञान हुआ है उसको दिल में बसाएं। और जैसा कि मैंने कहा कि राज जी हमारे प्रियतम है, प्रिय से भी प्रियतम है, तो उसी तरह का व्यवहार हो। प्रिय के लिए जितना एफर्ट करते, जितना प्रयास करते हैं, जितनी कोशिश करते हैं, उस उतना भी यदि हम कर लें प्रियतम के लिए, तब भी वो हमारे दिल में है, तब भी वो रिझे रिझाए हैं। बस इसी भाव को हम आत्मसात करें, इसी पर हम चलने का प्रयास करें, तब भी हमारी जागनी बहुत जल्दी हो सकती है। तो आप सभी सुंदर साथ से एक और आग्रह है कि समय तो अब मेरा पूरा हुआ है, जितने सुंदर साथ यहाँ पर बैठे हैं, आज तो हर बच्चे के हाथ में मोबाइल रहता है, हर बुजुर्ग के हाथ में भी मोबाइल रहता है, भले ही ढंग से चलाने के लिए आए या ना आए, बस बच्चों ने सिखा दिया कि ये बीच वाले बटन को हरे की तरफ लेके जाओगे तो कॉल रिसीव होगा, हेलो हेलो करना है, लाल बटन की तरफ जाओगे तो फ़ोन कट जाएगा, इतना सबको पता है। ठीक है, मैसेंजर ऑन करना है, कोई व्यक्ति हरा दिखे तो ऑनलाइन है, उसको आप यहाँ दबाओगे तो वीडियो कॉल होगा, सबको पता है। बस इसी तरह से जैसे आप लोगों ने अपने बुजुर्ग माता पिता के हाथ में फ़ोन थमा दिया है, उसी तरह से आप उनको यूट्यूब के माध्यम से चर्चा निकाल करके सुनना कैसे है वो भी सिखा दें। या फिर अगर आप सिखा नहीं सकते या माता पिता सीख नहीं सकते तो एक मिनट का समय निकालें, उनके हाथ से फ़ोन ले लें। एक मैं बात बताऊं आपको, हंसना मत, मजाक मत समझना। जैसे क्या होता है कि जब व्यक्ति बुजुर्ग हो जाते हैं ना, तो घर में बातें थोड़ी ज़्यादा करने लगते हैं, क्योंकि बुजुर्ग जब हो जाते हैं तो थोड़े चिड़चिड़े हो जाते हैं। मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ, सच्चाई बता रहा हूँ। चिड़चिड़े इसलिए होते हैं क्योंकि बुजुर्गों को क्या लगता है कि हमारे पास पूरे जीवन का अनुभव है, हमारे द्वारा कही हुई बात ही सही है, है ना, हमारी बात इनको माननी चाहिए। जबकि आज तो समय बदल गया ना, आज वो जमाना नहीं रहा जब दो रुपया लेकर के बाजार जाते थे और झोला भर करके सब्जी लाते थे, आज वो जमाना नहीं है ना। तो आज जमाने के हिसाब से वो नहीं चल सकते, तो चिड़चिड़े हो गए हैं। अगर आपको लगता है कि माता पिता थोड़े चिड़चिड़े हो रहे हैं, इनको थोड़ा मौन रखना है, शांत रखना है, तो क्या कीजिए, तो फोन ले लीजिए, चर्चा चालू करके उनको दीजिए कि माता पिता, माताजी पिताजी, आप ये चर्चा सुनिए, राज्य का ध्यान कीजिए, या चितवनी की जो ऑडियो है, वीडियो है, उसको लगा दीजिए कि इसको सुन करके चितवनी करें। दुनिया में ज़्यादा ध्यान मत लगाइए, आपने बहुत जिम्मेदारी निभा ली, अब वो काम हमारा है, आप ध्यान की तरफ ज़्यादा ध्यान दीजिए।
ठीक है, तो इसलिए यूट्यूब जो हमारी सुविधा है आज के समय में, विज्ञान के द्वारा दिया गया एक वरदान है, उसका उपयोग करें। सभी सुंदर साथ श्री प्राणनाथ ज्ञानपीठ के द्वारा जो यूट्यूब में चर्चा आती है, चैनल का नाम आप सबको पता ही है, है ना, SPJIN के नाम से, तो उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और उससे आप स्वयं भी सुने। आपके घर में जो भी माता पिता हैं, कभी बीमार हैं, इधर उधर नहीं जा सकते, तो फ़ोन आपके घर में है, स्पीकर के साथ में जोड़ दें, उन्हें चर्चा सुनाएं। उन चर्चा के माध्यम से कहें कि जो शब्द इसमें कहे गए हैं उसके भाव के हिसाब से राज्य का ध्यान करें। बस इतना ही कहते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। अब चौपाई दोहराएं। सिरले काम करे माया को, निशंक पछाड़े आप अंग, न करे भजन दोष देवे साईं को, कहे दया बिना न होवे साध संग, कहे दया बिना न होवे साध संग। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की। प्रणाम।